तो दोस्तों Indian Air Force के डिप्लीटिंग स्ट्रेंथ मतलब घटता हुआ स्ट्रेंथ फ़िलहाल Indian Air Force के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। इसे रोकने के लिए जहाँ पे इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों का मैन्युफैक्चरिंग किया जा रहा है तो वहीं पे इंडिया कई सारे ऐसे प्रोजेक्टों को भी आगे बढ़ा रहा है जिसके अंतर्गत एयरफोर्स के लिए एयरक्राफ्टों को हासिल किया जा सके। इवन दोस्तों इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को भी काफ़ी तेज रफ्तार किया गया है और विदेश से भी एयरक्राफ्टों को खरीदने के जो प्रोजेक्ट है उसे अब तेज रफ्तार से आगे बढ़ाया जा रहा है। और दोस्तों इस दरमियान अब बड़ा खबर यह है कि Indian Air Force फाइटर जेटों को खरीदने को लेकर करीबन 20 बिलियन डॉलर खर्चा करने जा रहा है और दोस्तों ये दो अलग अलग प्रोजेक्टों को लेके है। और आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि 20 बिलियन डॉलर के लागत से Indian Air Force कौन से Aircraft खरीदने जा रहा है और ये जो दो प्रोजेक्टों का ज़िक्र किया जा रहा है, असल में ये दो प्रोजेक्ट कौन कौन सा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों BW Businessworld के रिपोर्ट के मुताबिक Indian Air Force के जो Multi-Role Fighter Aircraft के programme है, इसे फ़िलहाल दो पार्ट में तोड़ दिया गया है और दोनों पार्ट को ही दो अलग अलग procurement मॉडल के तहत आगे बढ़ाया जाएगा। मतलब दोनों पार्ट के अंतर्गत ही जिन एयरक्राफ्टों को खरीदा जाएगा, वो असल में दो अलग अलग तरीके से खरीदा जाएगा, ताकि Indian Air Force के जो कुल मिला के 114 एयरक्राफ्टों की आवश्यकता है, उसे पूरा किया जा सके। दोस्तों, बताया जा रहा है कि पार्ट वन के अंतर्गत Indian Air Force के द्वारा MRFA टेंडर के लिए करीबन 54 फॉरेन फाइटर जेटों को buy global make in India initiative के अंतर्गत खरीदा जाएगा, जो कि Defence Acquisition Procedure के एक कैटेगरी के अंदर आता है। और दोस्तों, ये जो 54 एयरक्राफ्टों के डील है, ये असल में डायरेक्टली ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर को दिया जाएगा। मतलब Aircraft को निर्माण करने वाले कंपनी को डायरेक्ट ये ऑर्डर मिलेगा। इवन दोस्तों, ये पार्ट वन के अंतर्गत 54 एयरक्राफ्टों को भी दो हिस्से में Indian Air Force के बेड़े के लिए हासिल किया जाएगा, जिनमें करीबन 18 Aircraft को फ्लाई बाई हुए कंडीशन में डायरेक्टली ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर से इंडिया इंपोर्ट किया जाएगा। बाकी के बचा 36 Aircraft ये इंडिया में लोकल पार्टनर के साथ OEM के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाएगा। और दोस्तों, इस इनिशिएटिव के अंतर्गत जहाँ पे ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर को इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा चुना जाएगा तो वहीं पे ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर को ही लोकल पार्टनर इंडिया में चुनना है, जो कि एक प्राइवेट कंपनी होगा। और दोस्तों, इस तरीके के प्रोसेस को buy global make in India कहा जाता है। हालाँकि जो रिपोर्ट है, उसमें बताया जा रहा है कि ये जो Phase-I या फिर कह दो पार्ट वन है, इसके लिए जो एक्सेप्टेंस ऑफ़ नेसेसिटी है, उसे जल्द से जल्द हासिल करने को लेकर Indian Air Force के तरफ़ से प्रयास चलाया जा रहा है और जल्द ही डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के सामने एक्सेप्टेंस ऑफ़ नेसेसिटी का बात को रखा जाएगा। हालाँकि दोस्तों एक्सेप्टेंस ऑफ़ नेसेसिटी कब तक मिलेगा इसके बारे में तो जानकारी नहीं है, लेकिन सभी प्रोसेस को इस साल के अंत तक समाप्त करते हुए एयरक्राफ्टों को लेकर जो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल है उसे साल के अंत से पहले ही जारी करने का इरादा बनाया जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के जो फ़ेज़ टू है या फिर कहे तो पार्ट टू है, उसके अंतर्गत बाकी के सिक्सटी एयरक्राफ्टों को खरीदा जाएगा और दोस्तों, ये वही Aircraft होगा जो Phase-I के अंतर्गत ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर से खरीदा जा रहा है। पर दोस्तों, यहाँ पे ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर का भूमिका नहीं रहेगा, बल्कि इन Aircraft को उस कंसोर्शियम से खरीदा जाएगा जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के साथ भारत के प्राइवेट कंपनी के द्वारा ज्वाइंट वेंचर के लिए बनाया जाएगा।
रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि ये जो पार्ट टू है, ये असल में डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर के बाई इंडिया कैटेगरी के अंतर्गत आएगा। और दोस्तों, इसे लेके पहले भी खबर आ चुका था कि ये जो 60 Aircraft है, ये संपूर्ण रूप से इंडियन करेंसी से ही खरीदा जाएगा। दोस्तों, सोर्सेस के तरफ़ से बताया जा रहा है कि ये जो फ़ेज़ टू या फिर कहे तो पार्ट टू है, इसे एक प्रोग्राम का शक्ल मिलते मिलते कम से कम सात से आठ साल लगेगा। मतलब तब तक Indian Air Force के जो 18 एयरक्राफ्टों को ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर से खरीदना है, वो भी आ जाएगा और 36 Aircraft जो इंडिया में बनना है, उसका भी बड़ा हिस्सा तैयार हो जाएगा। हालाँकि कुछ वरिष्ठ अधिकारियों का यह भी मानना है कि ये जो सात से आठ साल का समय कहा जा रहा है, इसमें अनसर्टेनिटी होने के कारण प्रोजेक्ट के ऊपर बड़ा असर पड़ सकता है और इससे प्रोजेक्ट डिले हो सकता है। इवन दोस्तों, रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि ये जो 114 Aircraft का डील है, ये एक बहुत ही बड़ा डील होने जा रहा है, जिसके लिए Indian Air Force करीब करीब 20 बिलियन डॉलर के आसपास के पैसा खर्चा करने के लिए भी, भी तैयार है। मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस के तरफ़ से ये सभी चीज़ों का अनुमति दिया जाएगा और दोस्तों दोनों फ़ेज़ को अगर एकत्रित किया जाए तो माना जा रहा है कि ये 20 बिलियन डॉलर के आसपास का प्रोजेक्ट होगा, जिसमें ज़्यादातर इंडिया में ही Aircraft बनेगा, मतलब करीबन 96 Aircraft इंडिया में बनेगा और सबसे बड़े हिस्से के Aircraft को इंडियन करेंसी से खरीदा जाएगा। दोस्तों इस तरीके के बड़े प्रोजेक्ट को दुनिया में सबसे बड़े बड़े प्रोजेक्टों में गिना जा रहा है और इसी कारण अब इस प्रोजेक्ट को हासिल करने के लिए लगभग सभी कंपनी कमर कस चुका है जो इस टेंडर में अपने Aircraft को अब तक पेश किया है। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि टोटल आठ एयरक्राफ्टों का ऑफ़र अब तक इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत भारत को किया जा चुका है, जिनमें दो रशियन, तीन अमेरिकन और तीन यूरोपियन Aircraft है। दोस्तों जो दो रशियन Aircraft है वो असल में रशिया के मिकोयान कॉर्पोरेशन के तरफ़ से निर्माण किया हुआ mig 35 और सुखोई डिज़ाइन ब्यूरो के तरफ़ से निर्माण किया हुआ सुखोई एस यू है। और दोस्तों दोनों ही कंपनी फ़िलहाल यूनाइटेड Aircraft कॉर्पोरेशन के अंतर्गत है। जबकि दूसरी तरफ़ अगर अमेरिका के द्वारा ऑफ़र किया गया तीन एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो इनमें दो Aircraft बोइंग कंपनी का है, जिनमें एफ फिफ्टीन ई एक्स जैसे भारी भरकम Aircraft के अलावा Boeing F A eighteen E F super hornet block three जैसे Aircraft शामिल है और लॉकहीड मार्टिन के तरफ़ से एक नया Aircraft का ही ऑफ़र किया गया है, जिसे लॉकहीड मार्टिन एफ ट्वेंटी वन कहता है। यूरोप के तरफ़ से फ्रांस द्वारा अपने डेसॉल्ट एविएशन के राफेल एफ फोर वेरिएंट का ऑफ़र किया गया है, जबकि यूरोपियन यूरोफाइटर टाइफून कंसोर्शियम की तरफ़ से अपने टाइफून Aircraft के ट्रंच फोर Aircraft का ऑफ़र करने का बात कहा जा रहा है। यूरोप का तीसरा कंपनी है स्वीडन के साब ग्रुप, जो अपने सिंगल इंजन हल्के वज़न के ग्राइफिन ई एयरक्राफ्टों का पेशकश किया है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए यह भी बता दूँ कि कुछ दिन पहले यह भी खबर आया था कि इन एयरक्राफ्टों में से कुछ एयरक्राफ्टों को फ़िलहाल काफ़ी कमज़ोर रूप में देखा जा रहा है, जिनमें रशिया के दोनों ही Aircraft शामिल है, जबकि यूरोप के यूरोफाइटर टाइफून भी शामिल है। हालाँकि रशियन और यूरोफाइटर टाइफून Aircraft किस वजह से इस टेंडर में कमज़ोर है, इसके बारे में कोई ज़िक्र तो नहीं हुआ है, लेकिन संभावित रशियन एयरक्राफ्टों को रशिया और यूक्रेन के वॉर के कारण एक कमज़ोर कड़ी के रूप में देखा जा रहा है और शायद इस कारण ये Aircraft कुछ नुकसान भी झेले। हालाँकि दूसरी तरफ़ दो दिन पहले यह भी खबर आया कि एफ फिफ्टीन ई एक्स भी शायद इस प्रोजेक्ट से बाहर हो सकता है, इवन एफ सिक्सटीन ई Aircraft के तो संपूर्ण प्रोजेक्ट के ऊपर ही तलवार लटक रहा है, क्योंकि अमेरिकी एयरफोर्स ही इन एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए सही तरीके से फ़िलहाल तैयार नहीं है। हालाँकि दोस्तों, एयरक्राफ्टों को लेकर कंपनियों के द्वारा बढ़ चढ़ के ऑफ़र तो किया जा रहा है, लेकिन फ़िलहाल एयरक्राफ्टों के जो टेंडर है इसे दो फ़ेज़ में डिवाइड कर देने को लेकर ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चररों के मन में भी कई तरीके के आशंकाएँ हैं। उनका यह भी मानना है कि अगर फ़ेज़ टू को कंप्लीट भारत नहीं करता है और फ़ेज़ टू को लेकर जिस तरीके के अनसर्टेनिटी दिखाया जा रहा है तो ये संपूर्ण प्रोजेक्ट को काफ़ी महँगा कर सकता है, क्योंकि फ़ेज़ वन के अंतर्गत केवल मात्र 54 एयरक्राफ्टों को खरीदा जाएगा, जिनमें 36 एयरक्राफ्टों को भारत में निर्माण करने को लेकर भारत में मैन्युफैक्चरिंग बेस को बनाना पड़ेगा। और दोस्तों, केवल मात्र अगर 36 एयरक्राफ्टों के लिए मैन्युफैक्चरिंग बेस बनता है तो ऑब्वियसली इन एयरक्राफ्टों का कीमत आसमान छुएगा। दोस्तों, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर फ़िलहाल एयरक्राफ्टों के फ़ेज़ टू को लेकर थोड़ा क्लियरेंस चाहते हैं और ये भी चाहते हैं कि इंडिया के तरफ़ से एक तरीके से इस फ़ेज़ टू को लेकर भी अपने पॉइंट ऑफ़ व्यू को ज़िक्र कर दिया जाए और उन्हें भरोसा दिया जाए कि फ़ेज़ टू को भी कंप्लीट किया जाएगा। हालाँकि दोस्तों, केवल मात्र फ़ेज़ वन को कंप्लीट करना भारत के लिए भी नुकसानदायक होगा, क्योंकि केवल 54 Aircraft जहाँ पे Indian Air Force के आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर सकता है तो वहीं पे केवल 54 एयरक्राफ्टों के लिए इतना बड़ा अमाउंट या इतना बड़ा मैन्युफैक्चरिंग बेस बनाना एक तरीके से वेस्ट ऑफ़ मनी और वेस्ट ऑफ़ रिसोर्सेज भी है। दोस्तों, पहले ये 114 एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर जो टेंडर आगे बढ़ाया गया था, उसमें स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मोड का ज़िक्र था। हालाँकि एयरफोर्स की तरफ़ से स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को रद्द करते हुए इसे buy global make in India initiative के अंतर्गत आगे बढ़ाने का प्रस्ताव को रखा गया है, जिसे लेकर एक्सपर्टों का कहना है कि ये एयरक्राफ्टों के प्रोक्योरमेंट को तो आसान बनाएगा ही, साथ में काफ़ी तेज रफ्तार से एयरक्राफ्टों को Indian Air Force के बेड़े में शामिल करने में भी मदद करेगा। क्योंकि एक तरफ़ जब टेंडर के तहत एयरक्राफ्टों के मैन्युफैक्चरिंग के लिए भारत में मैन्युफैक्चरिंग बेस बनेगा तो उस समय के अंदर जो डायरेक्टली ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर से एयरक्राफ्टों को खरीदा जाएगा, उसे भी हासिल किया जा सकेगा। मतलब एक तरीके से एयरक्राफ्टों के फ्लो बरकरार रहेगा। हालाँकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो है, ये पहली बार फेल नहीं हुआ है, बल्कि इससे पहले भी फेल हो चुका है और इंडियन नेवी के नेवल यूटिलिटी हेलीकॉप्टर का डील हो या फिर प्रोजेक्ट 75 आई हो, दोनों ही इस कारण से डिले हो चुका है। और शायद Indian Air Force नहीं चाहता है कि उसके MRFA टेंडर और डिले हो और इसी कारण से शायद स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को रद्द किया गया है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए मैं ये भी बता दूँ कि जो सात से आठ साल फ़ेज़ टू के लिए कहा जा रहा है, वो भी एक तरीके से सही है, क्योंकि अभी तक ना डील हुआ है, ना ही रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी हुआ है। मतलब अगर सही टाइम में काम किया भी जाता है तो रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी, उसके बाद एयरक्राफ्टों के टेक्निकल एवोल्यूशन और उसके बाद एयरक्राफ्टों को लेके cost negotiation, original equipment manufacturer को चुनना, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के द्वारा अपने पार्टनर को चुनना और उसके बाद एयरक्राफ्टों के मैन्युफैक्चरिंग के लिए भारत में मैन्युफैक्चरिंग बेस को बनाना, इस सब के लिए कम से कम चार से पांच साल का तो इंतज़ार होगा ही। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग बेस बनने के बाद यहाँ पे छत्तीस एयरक्राफ्टों का मैन्युफैक्चरिंग करना है तो ऑब्वियसली ये एक लंबे समय का प्रोसेस है। अगर सात से आठ साल के बाद दूसरे फ़ेज़ को शुरू किया जाना है तो ये एक तरीके से सही समय भी होगा। लेकिन दोस्तों, सवाल वहीं पे अटका हुआ है कि अगर चार से पांच साल के बाद फ़ेज़ वन अपने मध्य स्तर में जब हो तब फ़ेज़ टू को रद्द कर दिया जाता है और कोई अन्य Aircraft या फिर कहे तो इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों की तरफ़ फोकस को बढ़ाया जाता है तो ऑब्वियसली ये संपूर्ण प्रोजेक्ट को।
हिला देगा और पहले फ़ेज़ के अंतर्गत खरीदे जाने वाले एयरक्राफ्टों का कीमत इतना अधिक होगा कि कोई सोच भी नहीं सकेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।